नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, स्वागत है आपका vks physics academy में। आज हम MSc second semester के first paper quantum mechanics second के मोस्ट important question की वीडियो अपलोड कर रहे हैं और उम्मीद है कि यहाँ से आपको फर्स्ट सेमेस्टर की तरह सभी क्वेश्चंस जो हैं वो आपको देखने को मिलेंगे पेपर में। यानी लगभग हमें इतनी उम्मीद है कि जो important question हम बता रहे हैं आपका पेपर वहाँ से आराम से कवर हो जाएगा। तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करें और भविष्य में हमेशा इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियोस और अपने टॉपिक्स का सॉल्यूशन प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके और शेयर ज़रूर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थियों तक इसका फ़ायदा पहुंच सके। तो वीडियो को लाइक कमेंट ज़रूर कीजिए। आइए शुरू करते हैं। जैसे आप जानते हैं महाराजा गंगा सिंह विश्वविद्यालय का कल पाँच अक्टूबर से और पेपर है MSc second semester का quantum mechanics second का कल पेपर है। तो इस वीडियो को जल्द से जल्द शेयर करें ताकि सभी विद्यार्थियों तक ये वीडियो पहुंचे और उनको इसका फ़ायदा मिल सके। मैं यहाँ पे आपको आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग important question बता रहा हूँ तीन यूनिट के, जिनको आप तैयार करके और अच्छे मार्क्स प्राप्त कर सकते हैं। आपकी जो यूनिट फर्स्ट है उसमें time independent sorry time dependent perturbation theory है वो इम्पोर्टेंट है। इसके अलावा फर्मी गोल्डन रूल है, ये इम्पोर्टेंट है। इसके अलावा आप इसमें देख सकते हैं जो सिलेक्शन रूल्स हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और एक इसके अंदर जो फॉरबिडन ट्रांजिशन यानी कि ये ट्रांजिशन प्रो प्रोबेबिलिटी जो है ये इंपॉर्टेंट है। इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है फर्मी गोल्डन रूल्स और टाइम डिपेंडेंट पर्टिबेशन थ्योरी। इसके अलावा इसमें आप थोड़ा एक्स्ट्रा में करना चाहें तो ट्रांजिशन प्रोबेबिलिटी और फॉरबिडन जो ट्रांजिशन है जिसमें सिलेक्शन रूल आ जाएंगे, ये चार टॉपिक आप इसमें कर लीजिए, आपको इनमें से क्वेश्चन मिल जाएंगे। अब आपको टॉपिक इस तरीके से तैयार करने हैं कि यहाँ से कोई शॉर्ट क्वेश्चन भी आ जाए, छोटे क्वेश्चन भी आ जाएँ तो भी आप उनको कर सकें। इस तरीके से आपको पूरा टॉपिक तैयार करना है। इसके बाद सेकंड यूनिट के अंदर सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है W K B approximation, Kelly Jordan और डिराक इक्वेशन, ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हर एक एग्जाम में आती हैं। इसके अलावा अल्फा डीके ये भी इंपॉर्टेंट है, टू हीलियम फोर होता है अल्फा। और इसमें एक फिर आइडेंटिकल पार्टिकल जो है जिसके अंदर साइमेट्रिक और एंटी साइमेट्रिक वेव फंक्शन आते हैं, और ये आपने बीएससी के अंदर भी पढ़े होंगे। तो इस प्रकार से ये चार पांच टॉपिक इसके अंदर भी हैं जो काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। डब्ल्यू के बी अप्रोक्सीमेशन काफ़ी बड़ा क्वेश्चन है, मतलब कि ज़्यादा नंबर्स का आने की इसकी संभावनाएं हैं। तो W K B approximation, Kelly Jordan और डिराक इक्वेशन है, इनको आप अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। अल्फा डी के और आइडेंटिकल पार्टिकल हैं, ये आपके कम नंबर यानी कि जो आपका शायद सेक्शन बी आता है तीन नंबर का, उसके अंदर ये आ सकते हैं। ये आपकी यूनिट सेकंड हो जाएंगी।
इसके बाद हम बात करें यूनिट थर्ड की, तो यूनिट थर्ड के अंदर यहाँ पर एक तो बोरन अप्रोक्सीमेशन है, ठीक है, बोरन अप्रोक्सीमेशन है, यहाँ पर आप देख सकते हैं बोरन अप्रोक्सीमेशन है, ये इंपॉर्टेंट है। स्क्वायर वेल पोटेंशियल इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा पार्शियल वेव एनालिसिस है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और एक टॉपिक इसके अंदर और रह जाता है, जैसे स्कैटरिंग एम्पलीट्यूड है, ये आपका जो टॉपिक है वो भी इंपॉर्टेंट है। तो इसमें बोरन अप्रोक्सीमेशन, इसके अलावा square well potential, partial wave analysis, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा ये जो स्कैटरिंग है, लेबोरेटरी है, रेफरेंस फ्रेम्स हैं, ये आप नॉर्मली हैं, लेकिन अगर आपको अपने कोई तैयारी पहले नहीं कर रखी है और आपको अब एग्ज़ाम देना है तो आप इन टॉपिक्स को अच्छे से तैयार करेंगे तो आपके अच्छे मार्क्स आ जाएंगे और जो विद्यार्थी रेगुलर तैयारी कर रहे हैं उनको भी इसका फ़ायदा मिलेगा। कि लगातार हेल्पफुल video प्राप्त करने के लिए चैनल से जुड़े रहें, विद्यार्थियों को आगे से आगे चैनल से ज़्यादा से ज़्यादा जोड़ें ताकि सभी विद्यार्थियों को फ़ायदा मिल सके और आगे के सेमेस्टर में आपको हमेशा इसका बेनिफिट मिलता रहे। इसलिए video को शेयर ज़रूर करें, चैनल अधिक से अधिक विद्यार्थियों तक ज़रूर पहुंचाएं। मिलते हैं नेक्स्ट video में, धन्यवाद।